हेलो गाइज आप देख रहे हैं मदुबाला की रिसोई आज हम क्रिल्ली की ऐसी रेसिपी बनाएंगे जो बहुत ही आसान तरीके से बनाई जा सकती है क्रिल्ली ये लिये हैं आदा किलो इन्हें धोकर के सुखा लिया है तीन प्याज लेंगे और ये तीन टमाटर दो हरे मिरच आमचूर सोंग धनिया पाउडर जीरा पाउडर हल्दी नमक स्वाद अनुसार जीरा हींग डेगी मिरच लाल मिरच एक कटोरी ओयल करेले काट लिये हैं इन्हें लंबाई में काटा है टमाटर भी ये लंबाई में काते हैं और हरे मिरच और प्याज भी ये काट लिये हैं और डाल देंगे कड़ाई में और अच्छे से गर्म हो जाए वेट करेंगे और गर्म हो गया विसमें जीरा डाल देंगे और हींग डाल देंगे जीरत चटक गया है करेले डाल देंगे डाल देंगे टमाटर भी डाल देंगे साथ में और ये हरे मिरच भी डाल देंगे और प्याज भी साथ में ही डाल देंगे अब इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से सभी मिसाले डाल देंगे हुआ है हुआ हुआ है वो मिक्स कर देंगे चिसे सब्जी अच्छे से मिक्स करें सब्जी भी मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं अब इसे ढख करके 10 मिनुट पकाएंगे अब चेक कर लेंगे करेला सब्जी अच्छे से फ्राई हुई है अच्छे से चला के देखेंगे करेला सब्जी बन के तयार है अब इसे एक बाउल में निकाल लेंगे अब झाल लेंगे करेंगे प्राई लेंगे और लेंगे अब लेंगे किरला सब्जी वेल के तयार है